इन साथियों, मैं राज आपके YouTube channel exam vidyalaya में आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज का टॉपिक है आपका भारत में वर्तमान में कौन क्या है। तो वीडियो स्टार्ट होने से पहले अगर आपको आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं यही कहूँगा, जो भी आप मैं क्वेश्चन आपसे पूछता हूँ वो कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे कि आपका रिवीजन भी होता रहे। ठीक है, तो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक में पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन, वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन हैं? ए ऑप्शन में आपके होते हैं अभिषेक त्रिपाठी, बी ऑप्शन में आपके अमित शाह, सी ऑप्शन में आपके शक्तिकांत दास और डी ऑप्शन में आपके रजत किशोर। तो आपका आंसर सी होता है, शक्तिकांत दास जी को ये आरबीआई के गवर्नर हैं। ठीक है, आरबीआई की स्थापना कब हुई थी आपको ये बताना है। आरबीआई जो कि हमारी आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पैंतीस में हुई थी। और आरबीआई को हम हिंदी में क्या बोलते हैं? भारतीय रिजर्व बैंक। इसका मुख्यालय बताइए, मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय है इसका मुंबई। कहाँ है? मुंबई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आता है, सेकंड क्वेश्चन है आपके लिए, बीसीसीआई के नए सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? ए ऑप्शन में आपके हैं जय शाह, बी ऑप्शन में है कपिल देव और सी ऑप्शन में है आपके सौरव गांगुली और डी ऑप्शन में आपके होते हैं, डी ऑप्शन में है आपके राहुल द्रविड़। तो आपको इसका आंसर बताना है, तो इसका आंसर होता है ए ऑप्शन। ए ऑप्शन है जय शाह। इनको जय शाह को बीसीसीआई के नए सचिव नियुक्त किए गए हैं। तो जो बीसीसीआई के नए सचिव हैं वो हैं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के बेटे जय शाह। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आता है, थर्ड क्वेश्चन है आपके लिए, थर्ड क्वेश्चन है आपके लिए, भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो ए ऑप्शन में आपका आता है justice Ranjan Gogoi, B option में आता है अमित प्रसाद और सी ऑप्शन में आता है जस्टिस एस ए बोबड़े और डी ऑप्शन में आपके आता है इनमें से कोई नहीं। तो सैंतालीसवें होते हैं आपके justice A S A Bobde, इनको नियुक्त किया गया है अपने भारत का मुख्य न्यायाधीश। और जो इससे पहले छियालीसवें थे वो थे जस्टिस रंजन गोगोई। ठीक है, और जो 18 नवंबर को मुख्य न्यायाधीश की शपथ ली थी इन्होंने, कितने नवंबर को? 18 नवंबर को ली थी। ठीक है, 18 नवंबर को शपथ ली थी। इनका कार्यकाल होता है 18 माह के लिए होगा, इनका कार्यकाल होगा 18 माह के लिए। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, फोर्थ क्वेश्चन है आपके लिए। फोर्थ क्वेश्चन आपके लिए आता है, राज्यसभा के महासचिव कौन हैं? ए ऑप्शन में आपका आता है अमित ठाकुर, बी ऑप्शन में आता है रजनीश ठाकुर, सी ऑप्शन में आता है अनुराग ठाकुर और डी ऑप्शन में आपके आते हैं देश दीपक वर्मा। तो आपका डी ऑप्शन होता है जो देश दीपक वर्मा जी, यही हैं राज्यसभा के महासचिव। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका होता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, फिफ्थ क्वेश्चन है आपके लिए, लोकसभा अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ए ऑप्शन में आपके आते हैं सुमित्रा महाजन, बी ऑप्शन में आपके आते हैं राजनाथ सिंह, सी ऑप्शन में आते हैं आपके ओम बिरला और डी ऑप्शन में आते हैं अनुराग ठाकुर। तो जो आपका सी ऑप्शन होता है ओम बिरला जी, ओम बिरला जी को लोकसभा अध्यक्ष के लोकसभा अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इससे पहले कौन थे? इससे पहले इस इस पद पर आसीन थे सुमित्रा महाजन। कौन थी? सुमित्रा महाजन। और ये हैं सत्रहवीं लोकसभा के, सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष हैं अब ये, सत्रहवीं लोकसभा के। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, सिक्स क्वेश्चन है आपके लिए। तो सिक्स क्वेश्चन आपके लिए आता है, भारत के पहले लोकपाल किनको नियुक्त किया गया है? जो पहले लोकपाल बने हैं भारत के। ए ऑप्शन में रंजन गोगोई, बी ऑप्शन में न्यायमूर्ति पीसी घोष और सी ऑप्शन में अमित शाह और डी ऑप्शन में आपका आता है पीयूष गोयल। जो हमारे बी ऑप्शन होता है न्यायमूर्ति पीसी घोष, इनको ये नियुक्त किया गया है, पहले लोकपाल बने हैं ये। इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ बावन में। कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में। और इनका पूरा नाम होता है पिनाकी चंद्र घोष। ठीक है, ये साल उन्नीस सौ सतानवे में कलकत्ता हाई कोर्ट में जज बने थे। कब बने थे? उन्नीस सौ सतानवे में बने थे। ठीक है, तो इस फैक्ट को आप जरूर इंपॉर्टेंट रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आता है, सेवेंथ क्वेश्चन है आपके लिए। सेवेंथ क्वेश्चन है आपके लिए, क्वेश्चन है, भारत के गृह मंत्री किसे नियुक्त किया गया है? ए ऑप्शन में आपके अमित शाह, बी ऑप्शन में आपके स्मृति ईरानी और सी ऑप्शन में पीयूष गोयल और डी ऑप्शन में आपके आते हैं राजनाथ सिंह। तो आपका जो ए ऑप्शन होता है, ए ऑप्शन है आपके लिए अमित शाह। अमित शाह जी को उनतीसवें गृह मंत्री पद पर नियुक्त किया गया है। इससे पहले इस पद पर कौन थे? राजनाथ सिंह जी। कौन थे? राजनाथ सिंह जी थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है, एट्थ क्वेश्चन है आपके लिए, किसको उपराष्ट्रपति का सचिव नियुक्त किया गया है? ए ऑप्शन में आपके पीयूष गोयल, बी ऑप्शन में आपके अमित शाह और सी ऑप्शन में आपके आते हैं आपके राजनाथ सिंह और डी ऑप्शन में आते हैं आपके, कौन आते हैं डी ऑप्शन में? Are we Subba Rao. तो इसका आंसर होता है डी, आई वी सुब्बा राव जी को क्या, किस, क्या बनाया गया है? उपराष्ट्रपति का सचिव। ठीक है, ये सेवानिवृत्त I S I A S अधिकारी हैं। ठीक है, ये उपराष्ट्रपति कौन है हमारे? एम वेंकैया नायडू के सचिव नियुक्त हुए हैं। एम वेंकैया नायडू हमारे उपराष्ट्रपति जो होते हैं उनके सचिव नियुक्त किए गए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, नाइन्थ क्वेश्चन है आपके लिए। नाइन्थ क्वेश्चन है आपके लिए, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन हैं? तो ए ऑप्शन में आपके आता है यासिर खान, बी ऑप्शन में आता है शिला शर्मा और सी ऑप्शन में आता है सुनील अरोड़ा और डी ऑप्शन में आता है आपके रजत शर्मा। तो इसका सही आंसर होता है आपका सी ऑप्शन। जो सी ऑप्शन होता है आपका वो सही होता है सुनील अरोड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए टेंथ क्वेश्चन है। टेंथ क्वेश्चन में आपके क्या होता है, भारत के नए वित्त मंत्री कौन बने हैं? ए ऑप्शन में अरुण जेटली, बी ऑप्शन में पीयूष गोयल, सी ऑप्शन में निर्मला सीतारमण और डी ऑप्शन में है आपके पी चिदम्बरम। तो इसका सही आंसर आपका क्या होता है? सी, निर्मला सीतारमण जी को नए वित्त मंत्री के रूप में बनाया गया है। इससे पहले कौन थे हमारे? अरुण जेटली जी थे। ये 2014 से कब तक रहे थे? ये 2014 से 2019 तक रहे थे। ठीक है, और पीयूष गोयल जी को भी बनाया गया था एक बार के लिए, इमरजेंसी में बनाया गया था जब अरुण जेटली जी की तबीयत खराब थी, तो उनको भी 2019 में कुछ समय के लिए वित्त मंत्री बनाया गया था। और पीवी चिदम्बरम ये 2014 में इन्होंने भी इन 2014 तक रहे थे ये। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट आपको बनता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सारे के सारे, तो इसको याद जरूर रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आता है, इलेवेंथ क्वेश्चन है आपके लिए, राष्ट्रीय राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन बने हैं? भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन बने हैं? ए ऑप्शन में कृष्ण कुमार, बी ऑप्शन में अजीत डोभाल और सी ऑप्शन में रजत नायर और डी ऑप्शन में आपके कौन आते हैं? अरुण जेटली। तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक होगा, अजीत डोभाल जी को राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए ट्वेल्थ क्वेश्चन है, भारत के कानून और न्याय मंत्री कौन हैं? तो भारत के कानून और न्याय मंत्री कौन है? ए ऑप्शन में आपके आते हैं अरविंद केजरीवाल, बी ऑप्शन में आते हैं रविशंकर प्रसाद, सी ऑप्शन में आते हैं सुरेश प्रभु और डी ऑप्शन में आपके आते हैं अमित जेटली। तो इसका सही आंसर होता है आपका क्या होता है? सही आंसर होता है आपका बी, रविशंकर प्रसाद जी भारत के कानून और न्याय मंत्री हैं। तो ये अरुण अरविंद जेटली कौन है? अरविंद केजरीवाल, सॉरी अरविंद केजरीवाल कौन है? ये दिल्ली के कौन है? दिल्ली के मुख्यमंत्री। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्टीन क्वेश्चन है आपके लिए, भारत के राज्यसभा के सभापति कौन है? ए ऑप्शन में आपके आता है M Venkaiah Naidu, B option में आता है आपका पीयूष गोयल, सी ऑप्शन में आपका आता है नरेंद्र मोदी और डी ऑप्शन में आपका आता है ओम बिरला। तो इसका सही आंसर होगा आपका ए, एम वेंकैया नायडू जी भारत के राज्यसभा के सभापति हैं। जो उपराष्ट्रपति होते हैं वही सभापति होते हैं, ये आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टीन क्वेश्चन है आपके लिए, लोकसभा के वर्तमान महासचिव कौन हैं? तो लोकसभा के वर्तमान महासचिव कौन है? ऑप्शन है आपके A Snehlata Srivastava, B Ranjan Gogoi, C Piyush Goyal या डी सुनील अरोड़ा। इसका सही आंसर कौन सा होता है? ए स्नेहलता श्रीवास्तव। स्नेहलता श्रीवास्तव लोकसभा के वर्तमान महासचिव हैं। ठीक है, इनका जन्म कब हुआ था? अठारह अठारह सितंबर अठारह सितंबर उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था इनका जन्म। ये लोकसभा की पहली महिला महासचिव हैं, ये पहली महासचिव हैं, महिला महासचिव। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए होता है, फिफ्टीन क्वेश्चन है आपके लिए, SSC के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? ए ऑप्शन में आपके आता है, कौन आता है ए ऑप्शन में? अमित सक्सेना, बी ऑप्शन में ब्रजराज शर्मा, सी ऑप्शन में रंजन मिश्रा और डी ऑप्शन में आता है आपके दीपक मिश्र। तो इसका सही आंसर होगा आपका बी, ब्रजराज शर्मा। ब्रजराज शर्मा को SSC के नए अध्यक्ष के नियुक्त किया गया है। ये SSC है, इसका हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं तो कर्मचारी चयन आयोग होता है। क्या होता है? कर्मचारी चयन आयोग। इसकी स्थापना कब हुई थी मुझे बताइए आप? इसकी स्थापना हुई थी चार नवंबर उन्नीस सौ पिचहत्तर में। कब हुई थी? उन्नीस सौ पिचहत्तर में। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आता है, सिक्सटीन क्वेश्चन है आपके लिए, भारत के महान्यायवादी कौन हैं? ए ऑप्शन में आपके आते हैं के के वेणुगोपाल, बी ऑप्शन में आते हैं रामनाथ कोविंद, सी ऑप्शन में आता है राजनाथ सिंह और डी ऑप्शन में आपके आता है, क्या आता है आपके डी ऑप्शन में? डी ऑप्शन में आपके आता है अमित शाह। तो ए आपका बिल्कुल सही होगा, के के वेणुगोपाल जी महान्यायवादी हैं। भारत के महान्यायवादी कौन होते हैं? वो हैं के के वेणुगोपाल। महान्यायवादी को हम अटॉर्नी जनरल कहते हैं। ये संविधान की धारा छिहत्तर फर्स्ट के तहत भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवनटीन क्वेश्चन है आपके लिए। सेवनटीन क्वेश्चन है आपके, भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? ए ऑप्शन है आपका अमित नारायण, बी ऑप्शन है आपका अरविंद सुब्रमण्यम और सी ऑप्शन है आपका रंजन कुमार और डी ऑप्शन है आपका अमित शाह। तो इसका सही आंसर होता है आपका बी, अरविंद सुब्रमण्यम को भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार बनाया गया है। ठीक है, ये आपको ज़रूर याद होना चाहिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आता है, एट्टीन क्वेश्चन है आपके लिए। एट्टीन क्वेश्चन है आपके लिए, भारत के नए विदेश मंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? ए ऑप्शन में है नितिन गडकरी, बी ऑप्शन में एस जयशंकर, सी ऑप्शन में रजत सिंह और डी ऑप्शन में होता है रामनाथ कोविंद। तो इसका बी आंसर बिल्कुल ठीक होगा। बी आंसर है आपका एस जयशंकर। ये अमेरिका में भारत के राजदूत भी रह चुके हैं, इनको ही अब भारत के नए विदेश मंत्री नियुक्त किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, नाइनटीन क्वेश्चन है आपके लिए, भारत के वर्तमान रेल मंत्री कौन हैं? तो ए ऑप्शन है पीयूष गोयल, बी ऑप्शन में सुरेश प्रभु, सी ऑप्शन में सीपी जोशी और डी ऑप्शन में आता है असफ अली। तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक होगा, पीयूष गोयल जी को वर्तमान में हमारे रेल मंत्री हैं। इनका जन्म कब हुआ था? तेरह जून उन्नीस सौ चौंसठ में। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौंसठ में। और इनका पूरा नाम क्या है? पीयूष वेद प्रकाश गोयल। ठीक है, और जो आसफ अली हैं हमारे, आसफ अली जिस प्रथम हमारे रेल मंत्री रहे थे, जो फर्स्ट बने थे वो हम थे, हमारे थे असफ अली। और तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए। लास्ट क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी के प्रधान सचिव कौन हैं? तो ए ऑप्शन में आपका है किशन ठाकुर, बी ऑप्शन में आता है पी के सिन्हा, सी ऑप्शन में आता है नृपेंद्र मिश्रा और डी ऑप्शन में मोहित शाह। तो इसका बी आंसर बिल्कुल ठीक होगा, पी के सिन्हा जी को नरेंद्र मोदी के प्रधान सचिव हुए हैं। इससे पहले थे नृपेंद्र मिश्रा जी। ठीक है, अभी ये नियुक्त किए गए हैं पी के सिन्हा। ठीक है, तो यही आपके लिए आज के टॉपिक के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे। ठीक है, तो पिछली वीडियो का आंसर आपको मिलता है किसान दिवस कब मनाया जाता है। कई लोगों ने मेरे मुझको आंसर भी सेंड किया था, बहुत ही अच्छा रेस्पॉन्स आया था। ये है आपका तेईस दिसंबर को, ये तेईस दिसंबर अभी निकल के जो गया है तभी बनाया गया था। ठीक है, और जो अपनी तरफ जगह ठीक है वो बहुत अच्छी तरह से तैयारी कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आता है, आज का क्वेश्चन है आपके लिए, आज का क्वेश्चन है आपके लिए, भारतीय नौसेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? ए ऑप्शन में आपके आते हैं बिपिन रावत, बी ऑप्शन में आते हैं करमबीर सिंह, सी ऑप्शन में आते हैं सुनील लांबा और डी ऑप्शन में आते हैं अनुराग ठाकुर। तो आपको इन कमेंट करके हमें बताना है, वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस क्वेश्चन का आंसर भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, हर स्टडी रिलेटेड ग्रुप में अपना वीडियो शेयर शेयर करें। आपका EXAMvidyalaya में फिर मैं स्वागत करता हूं, ऐसी आपको अच्छी से अच्छी वीडियो मिलती रहेंगी। ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। अगर चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर जाके सब्सक्राइब करें और घंटी को ज़रूर बजा दें, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। ठीक है, वीडियो कैसी लगे मैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। जय हिंद, जय भारत।